प्रदेश के शिक्षा मंतरी भी हैं गोविन सिंग डोटासरा और बेहतर उनके कामकाज को देखते हुए उनको ये जिम्मतारी दी गई है और सचिन पाइलट को प्रदेश रद्यक्ष की जिम्मतारी से मुक्त कर दिया गया है यानी की सचिन पाइलट आउट हो गए हैं और गोविन सिंग डोटासरा इन हुए हैं राज़स्तान कॉंगर्स का नया प्रदेश रद्यक्ष का चेहरा अब गोविन सिंग डोटासरा होंगे जोकी मौजूदा सबय में शिक्षा मंतरी भी है अब पूरे प्रदेश कॉंग्रे के साथ साथ आला कमान के भी सहमती बनी और जैसे ही दोनों तरफ से हरी जंडी मिली आज उनके नाम का ऐलान रणदीब सुर्जेवाला ने प्रेस कॉंफरेंस के दोलान कर दिया और ये जो है कॉंग्रिस की तरफ से उठाये क्या बड़ा कदम है क्योंकि सियासी खामासान के बीच सचीन पाइलट पर पहरे कारवाई के बात हो रही थी और उसके बाद आप सामने आए रणदीब सुर्जेवाला बताया उन्होंने कि बैठक में फैसला हुआ है आला कमान से हरी जंडी मिल गई है और सचीन पाइलट को प्रदेश्व द्यक् कॉंग्रेस के नए चोहरे के तो पर अब सबके सामने हैं हालंकि शिक्षा मंत्री भी है तो ये प्रभार में उनके पास रहेगा जिम्मा जो है ऐसे मुश्किल वक्त में टोटासरा को सौपा गया है जब राजिस्तान कॉंग्रेस के भीतर ही अंदरूनी कला देखने को मिल रही है और सरकार पर जो संकट के बादल थे फिलहाल तो वो संकट के बादल छटते नज़रा रहे लेकिन आने वाले कुछ दिनों तक ये मुश्किल हालात बने रहेंगे ऐसे में प्रदेश कॉंग्रेस की अध्यक्षपत की जिम्मधारी जो है उबेहत महत्पूर्ण है और सचेन पाइलट की छुट्टी कर दी गई है उनके बारे में आपको जानकारी दे दे तो तीन बार वो लक्षमंगर स्वीट से रहें विधायक 2008, 2013 और 2018 में विधायक रहें मौझूदा सरकार में शिक्षा मंत्री है सीकर कॉलेज जलाधक्ष भी रहे है तो उनके बारे में आ कॉंग्रिस जो है सचेन पाइलट को मनाने की कोशिशों को अब खत्म कर रहे है और अब उन पर कारवाई तेज कर दी गई है हालांकि कॉंग्रिस की सदस्ता से उन्हें बरखास नहीं किया गया सदस्ता नहीं चीनी गई है सिर्फ उप मुखे मंत्री पद और पी सीजी के पद से उन्हें हटाया गया है